पुलिस थाना अंतरगत मराठे फिल बनाने के लिए सरकार द्वार जी जाने वाली आर्थिक मदद दिलाने की नाम पर एक आरूपी द्वारा मा बेटी को पाच लाक रुपे का चुना लगाय जाने का मामला साम्याया इस संदर में पुलिस नरेक्षिक रविंद्र पवार में अधिक जानकारी साजा कियी प्राप्ट जानकारी के नुसार पुलिस ने गजानन गेट महल निवासी दीपा प्रदीब गोली की शिकायत पर मामला तरस किया है आरुपे चोकेश्वरी मुंबई निवासी धर्मेनर चुनिलाल बिनकर पताया किया दीपा के बेटे को एक मराठी सिनेमा बना रहा था मार्श 2017 में उसका परीचे धर्मेनर से हुआ दर्मेनर बताया कि मराठी फिल्म बनाने के लिए राजस सरकार द्वारा आर्थिक मदद की जाती है इसका लाप दिलाने की नाम पर उसने 5 लाख रुपे की मांगी साथ में करार नामा करने का भी विश्वास लया था धर्मेनर पर विश्वास्क दीपा और उनकी बेटे ने उसके खाते में आटीजी अस्त्वारा पाच लाख रुपे ट्रांस्फर करती पैसे लेने के बाद धर्मेनर ने करार नामक करने से इंकार करती है और पैसे भी नहीं लोटा आए गनेश्पेट पुली स्टेशन ला महल नाखपूरे ते रानार्या महिला नामे दीपा गोडे यांचा मुलगाजो पुन्या मदे माराटी फिल्म स्टी मदे काम करा चमने जेला होता ते ता काम करत होता आनी दीपा गोडे या जा आहे तेनी पुली स्टेशन ला तकरार देली होती कि तेंचा मुलाची मुंबय मदे रानार्या एक वेक्तिया आहे धर्मेंद्र बिनकर महिला याची शोडग जानी अर्मेंद्र बिनकर याने आंनी दीपा गोडे यांचा मुलाला आस संगीटले कि तो मराटी चित्रपट निरमिती करने साती जर्तुम्हाला कर्ज पाई जासील लंबे समय तक वट्टाल वटू करता रहा आखिर परिशान होकर दीपा ने मामले की शिकायत पुलिस से की पुलिस ने धोकादरी का मामला दर्सकर आगे की जांच आरम की है कैमरा पोसन माइकल के साथ दिशाहटवार बीसीन न्यूस नापूर